हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं sai techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं सभी का। दोस्तों, आप लोगों के कुछ ऐसे कमेंट आ रहे हैं जिसको देख करके मुझे लगता है कि आप लोगों के अंदर आज भी बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। जैसे कुछ कमेंट्स आते हैं कि मेरा Laptop या फिर डेस्कटॉप का स्पीड कम है, चार जीबी RAM है, क्या हम वो RAM बढ़ा लें तो स्पीड बढ़ जाएगी? आठ जीबी RAM है, क्या हम उसको सोलह जीबी कर लें तो स्पीड बढ़ जाएगी? या फिर उसके अंदर हार्ड ड्राइव लगी हुई है, क्या हम SSD लगा लें तो स्पीड बढ़ जाएगी? साटा SSD है, एनवीएमई SSD लगा लें तो क्या स्पीड बढ़ जाएगी? क्या हम SSD से अपग्रेड कर लें तो स्पीड बढ़ जाएगी? तो इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो इसके अंदर बहुत सारी गलत फहमियां भी हैं। तो स्पीड एक्चुअली कब बढ़ती है, इसका क्या फर्क पड़ता है, इन सबको सही तरीके से समझ लेना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इसे समझने के लिए आप इस video को लास्ट तक जरूर देखते रहिए, बहुत ही काम की है video आप सभी के लिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि जितनी भी मैं video लेकर के आऊं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और प्लीज video को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि video आपके बहुत काम आने वाली है। तो चलिए हम समझते हैं कि आखिर ये सब क्या लोचा है। तो एक्चुअली बात यह है कि Laptop का स्पीड जो है किस पर डिपेंड करता है, processor, RAM, SSD, hard drive किस पर डिपेंड करता है सबसे ज्यादा, हम क्या बेहतर लें। तो इस video के अंदर हम लोग प्रोसेसर को साइड करते हैं। प्रोसेसर एक अलग मैटर है, प्रोसेसर जितना बेहतर होगा प्रोसेसिंग उतनी अच्छी होगी, उसको अपग्रेड करना वो एक अलग मैटर है, उसके साथ में बहुत सारी चीजें मायने रखती हैं। लेकिन प्रोसेसर बेहतर होगा तो प्रोसेसिंग बेहतर होगा, वो ठीक है, वो एक अलग बात है। लेकिन यहां पर यह कंफ्यूजन है कि हमारे पास RAM टू जीबी है तो क्या फोर जीबी कर लें तो स्पीड बढ़ जाएगी, फोर जीबी है तो एट जीबी कर लें तो क्या स्पीड बढ़ जाएगी। यहां पर इसको समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपके लिए। इसको समझना इसलिए जरूरी है, मान लीजिए आप जिस भी कंप्यूटर Laptop पर काम कर रहे हैं, आप काम करते हैं फोटोशॉप चला रहे हैं, एज ए एग्जाम्पल मान लीजिए आप किसी भी इमेज पर प्रोसेसिंग कर रहे हैं, मान लीजिए वो जिस भी इमेज पे काम कर रहे हैं, कोई फोटो पर प्रोसेसिंग कर रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल से वो वन जीबी, अगर बहुत फुल एचडी अल्ट्रा एचडी है तो एक से दो जीबी तक वो इमेज जाती है ना, तो वो एमबी में ही रहती है। तो एक्चुअली RAM का होता क्या है कि जब आप कोई भी फाइल जब ओपन करते हैं तो ओपन होने के बाद जब आप उस पर काम कर रहे होते हैं तो वो RAM से होता है, वो RAM में जाकर के ओपन हो जाती है और जो भी काम कर रहे होते हैं वो RAM के थ्रू होती है। तो RAM के साइज का बड़ा होना, मान लीजिए अगर हमारी कोई भी फाइल 500 एमबी की है और हमारे सिस्टम में टू जीबी RAM है, तो यूज जब उसका 500 एमबी ही हुआ तो उसका टू जीबी होने का हमें कोई बेनिफिट वहां पर उस टाइम नहीं हो रहा है। एक नॉर्मल वर्क करने के लिए फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ वगैरह की डिजाइनिंग्स के लिए या फिर कोई भी एमएस ऑफिस वगैरह पर काम करने के लिए जो हमें साइजेस जो फाइलों की होती है मैक्सिमम 500 MB, 700 MB, maximum 1 GB, बहुत ज्यादा ग्राफिक डिजाइनिंग की फाइल है तो 2 जीबी तक जाती है। तो इन सब कामों के लिए 4 जीबी RAM का होना बहुत है। अब यहां पर लोग पूछते हैं कि स्पीड कम है, क्या करें, RAM बढ़ा लें। तो RAM बढ़ाने से आपके स्पीड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर 8 जीबी होगा, उसमें भी 500 एमबी की फाइल खोले हैं, उस पर काम कर रहे हैं, तो स्पीड वही मिलने वाली है। 8 जीबी होगी तब भी आपको स्पीड वही मिलेगी, 2 जीबी होगा तब भी आपको स्पीड वही मिलनी है, क्योंकि आपकी फाइल ही 500 एमबी की है। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर फाइल अगर छोटी है तो आपको RAM बढ़ाने का कोई मतलब नहीं होता। जो यहां पर स्पीड मिलने वाली है वो RAM के फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है, जो 1800 मेगाहर्ट्ज, 2400 मेगाहर्ट्ज, 2600 मेगाहर्ट्ज, 3000 मेगाहर्ट्ज, 3200 मेगाहर्ट्ज जो आती है वो उसकी रीड राइट स्पीड होती है, उस पर इसका स्पीड डिपेंड करता है। आपके Laptop या फिर डेस्कटॉप का स्पीड डिपेंड करता है कि उस वक्त जब आप काम कर रहे होते हैं, प्रोसेसिंग कर रहे होते हैं, वहां पर अगर आपका माउस बार-बार डमरू बन रहा है तो इसका मतलब कि RAM की प्रोसेसिंग कम है, उसकी फ्रीक्वेंसी कम है, उसका स्पेस बढ़ा देंगे तो आपका बात नहीं बनने वाला है। अगर 1800 मेगाहर्ट्ज है आपका RAM और वहां पर अगर आपको स्पीड कम मिल रही है, 2 जीबी है तो 4 जीबी करने से फायदा नहीं होगा, उसको अगर 2400 मेगाहर्ट्ज कर देंगे तो वहां पर आपको बेनिफिट्स हो सकता है, लेकिन 8 जीबी 16 जीबी करने से वहां पर आपको बेनिफिट्स नहीं होगा। तो ये तो रहा RAM की बात कि नॉर्मल वर्क करने के लिए 4 जीबी बहुत होता है। आप उसकी हाई फ्रीक्वेंसी मदरबोर्ड के हिसाब से ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है मदरबोर्ड सभी को सपोर्ट नहीं करता, मदरबोर्ड मैक्सिमम जिस RAM को सपोर्ट करता है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी का RAM लगाएंगे तो वहां पर स्पीड का फर्क पड़ेगा। RAM को बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। 4 जीबी 8 जीबी तक RAM आज के डेट में बहुत होता है। हमें नॉर्मल वर्क करने के लिए, नॉर्मल गेमिंग्स वगैरह करने के लिए यहां तक कि बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, बहुत बड़ी बड़ी एडिटिंग्स करनी है, वीडियो एडिटिंग्स करनी है, उसकी फाइल बहुत बड़ी बड़ी होती है, तो वहां पर जो है आपको बड़े RAM की जरूरत पड़ती है, बड़ी गेमिंग्स के लिए पड़ती है। लेकिन आपको वर्क करने के लिए, काम करने के लिए 4 जीबी में भी संतोष है, 8 जीबी बहुत होता है, वो यूज ही नहीं होता। आप हाई फ्रीक्वेंसी लेने की कोशिश करें। उसके बाद हम आ जाते हैं SSD पर, हार्ड ड्राइव पर, कि यहां पर क्या SSD से स्पीड बढ़ती है आपका। तो यहां पर मैं ये बताना चाहूंगा कि आपके वर्किंग यानी आपके काम पर इसका बिल्कुल भी असर नहीं पड़ता, चाहे आप हार्ड ड्राइव लगाएं, चाहे SSD लगाएं, चाहे NVMe SSD लगाएं, चाहे हार्ड ड्राइव 5400 आरपीएम लगाएं, चाहे आप जो है 7200 आरपीएम लगाएं। अब आप लोगों के दिमाग में आया कि ये बहुत ही अजीब सी बात है, फिर क्यों लोग लें?
तो यहां पर जो स्पीड है उसको आप समझें कि आखिर में कहां की स्पीड कम ज्यादा होगी। अगर आपके Laptop या फिर कंप्यूटर में अगर हार्ड ड्राइव लगी हुई है तो जिस वक्त आप उसको बूट करते हैं, बूटिंग टाइम पर असर पड़ेगा, उसकी रीड राइट पर का जो असर है वो जब आप सिस्टम को बूट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो स्टार्टिंग टाइम पर असर करेगा। कहने का मतलब अगर आपका हार्ड ड्राइव लगा है तो 30 से 40 सेकेंड लग सकता है उसको बूट होने में, यानी कंप्लीट स्टार्ट होने में, और वहीं पर SSD लगा हुआ है तो 6 से 10 सेकेंड लगता है उसको स्टार्ट होने में। उसी प्रकार कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, कोरल ड्रा, फोटोशॉप है, जब आप उसको स्टार्ट करते हैं उस वक्त हार्ड ड्राइव का और SSD का फर्क महसूस होगा। जब आप स्टार्ट करेंगे, फोटोशॉप मान लीजिए स्टार्ट किया आपने, तो वो 8 से 10 सेकंड में स्टार्ट हो सकता है या 2-4 सेकंड में मान लीजिए स्टार्ट हो रहा है, वहीं पर हार्ड ड्राइव रहेगा तो शायद वो 15 से 20 सेकंड लग जाए उसको कंप्लीटली स्टार्ट होने में। यानी कि ये जो है सिर्फ स्टार्टअप आपको जल्द से जल्द दे सकता है, या कोई भी फाइल ट्रांसफर करना है या कुछ भी आप काम करके जब फाइल को सेव करते हैं तो वो जल्दी सेव हो जाएगा। अब यहां पर बात यह आती है कि मान लीजिए सिस्टम स्टार्ट ही हो रहा है, 10 सेकंड की जगह पर 30 सेकंड में अगर स्टार्ट हो गया तो क्या हमें प्रॉब्लम आ जाती है। कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मान लीजिए 4 सेकंड की जगह पर 8-10 सेकंड में अगर स्टार्ट हो जाता है तो क्या दिक्कत आती है। स्टार्ट हो जाने के बाद कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ओपन हो जाने के बाद जो परफॉर्मेंस होता है वो परफॉर्मेंस रैम्स और प्रोसेसर का होता है। वहां पर हार्ड ड्राइव का आपके वर्किंग प्रोसेस में यानी आपके जो है स्पीड पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे हार्ड ड्राइव हो चाहे SSD हो। वहां पर जो फर्क पड़ने वाला है काम करते वक्त वो सिर्फ आपका RAM और आपका प्रोसेसर है, और वो भी RAM का स्पीड फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। तो बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि आज के रेट में SSD ना हो तो कोई मतलब नहीं है, क्या मतलब है इतने महंगे Laptop लेकर के उसके अंदर SSD नहीं लगा हुआ है। तो SSD का सिर्फ इतना ही मतलब है कि आपने बूट किया, जल्द से जल्द कंप्लीट स्टार्ट हो गया, आपने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर खोला, तुरंत का तुरंत वो खुल गया, इतना ही है, इसके अलावा कोई काम नहीं है। उसके बाद भी बहुत लोग कहते हैं कि इसमें 5400 आरपीएम है, हार्ड ड्राइव इसमें 7200 आरपीएम है, इसमें आरपीएम बहुत कम है, इसको सजेस्ट आपने क्यों किया? तो मैं ये बताना चाहूंगा कि 7200 आरपीएम वाली हार्ड ड्राइव और 5200 आरपीएम वाली हार्ड ड्राइव में प्रैक्टिकली जब आप दोनों को साइड बाय साइड रख करके ओपन करेंगे तो प्रैक्टिकली आपको कुछ भी पता नहीं चलता। इसीलिए प्राइस वाइज 7200 आरपीएम या 5200 आरपीएम जिसका प्राइस सही है वो आप ले लीजिए, क्योंकि प्रैक्टिकली उसका फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो यहां यहां स्पीड का फर्क पड़ेगा, आप हार्ड ड्राइव निकाल करके SSD चेंज कर देंगे तो आपके परफॉर्मेंस पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी बात आपको समझ में आई होगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। पूरी की पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।